Hello friends, welcome to Aavina knitting. आज देखिए ये मल्टी शेड में एक बहुत ही प्यारा सा पैटर्न लेकर आई हूँ। देखिए बिल्कुल डायमंड की तरह लगता है और आप इसमें बीच में कोई स्टोन वगैरह मोती भी लगा सकते हैं और ये वैसे भी अच्छा लगता है। देखिए बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है और बहुत ही आसानी से बन जाता है। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं, जैसे कि gents sweater, kids sweater या फिर लेडीज़ sweater या टोपी में, किसी में भी बनाएं। बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है, बहुत ही आसानी से बन जाता है। और फ्रेंड्स वैसे तो ये दो सिलाई का ही पैटर्न है, लेकिन एक बार पैटर्न यहाँ बनता है, एक बार यहाँ, तो ये चार सिलाई में हमारा कंप्लीट होगा। और देखिए ये रॉन्ग साइड है इसका, ये पैटर्न हमारा रॉन्ग साइड से ही स्टार्ट होता है। तो चलिए फ्रेंड्स आज हम इसको बनाना सीखेंगे। तो इसको बनाने के लिए देखिए हम पहले इसके फंदों का हिसाब लगा लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको छः छः के हिसाब से फंदे लेने हैं, यानी कि छः के मल्टीपल में फंदे लेने हैं और कोई भी फंदा आप एक्स्ट्रा नहीं रखेंगे। ये बात याद रखें कि आपको छः के मल्टीपल में फंदे लेने हैं। और देखिए ये पैटर्न मैं इसी पे सिखाऊंगी आपको, यानी कि जो मैं सिखाऊंगी वो ये आप फर्स्ट रो मान कर चलिए। यहाँ से हमारी ये फर्स्ट रो है, आप ध्यान से देखिएगा। देखिए पहली सिलाई है हमारी पैटर्न की, स्टिच का फंदा उल्टा बुन लेंगे, एक फंदा हम और उल्टा बुनेंगे। अब दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। तो इसी तरीक़े से हम रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। तो पूरी सिलाई इसी तरीके से बनाते जाएंगे। ये हमारी उल्टी सिलाई है, हमारा पैटर्न उल्टी सिलाई से स्टार्ट होगा। ये सिलाई हमारी पैटर्न की ही सिलाई है। देखिए दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा और ये एस स्टिच का है, इसे भी बुन लेते हैं उल्टा। तो आ जाते हैं सीधी सिलाई में। आप ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स हमें क्या करना है। एक फंदा स्टिच का पहले सीधा बुन लेते हैं। देखिए अब एक सीधा फंदा और दो उल्टे और एक सीधा, ये चार फंदे हैं हमारे, इस पे हमारा पैटर्न बनेगा। तो यहाँ चार फंदे के बाद ऐसे नीडल को निकालिएगा, यहाँ से एक फ-, फंदा बनाइए और इसको ऐसे नीडल पर रख दीजिए। देखिए अब अगले फंदे के साथ इसको मिलाते हुए हम ऐसे दो का एक कर देंगे। और इस वाले फंदे को आप लूज़ रखिएगा, अगर आप टाइट करेंगे तो हमारा पैटर्न ख़राब हो जाएगा। इसको लूज़ रखते हुए हम बनाएंगे डिज़ाइन को। अब दो फंदे उल्टे एक फंदा सीधा। अब ये दो फंदे जो उल्टे हैं ये हमारे डिज़ाइन के बीच में गैप वाले फंदे हैं, ये हमारे उल्टे ही बुने जाएंगे, तो ये दो फंदे हम उल्टे बुन लेते हैं। अब धागा पीछे करेंगे, फिर से वही चार फंदे आ गए। देखिए एक सीधा, दो उल्टे, एक सीधा। तो यहाँ चार फंदों के बाद ऐसे नीडल को निकालेंगे, ऐसे खींच के धागे को लाएंगे और ऐसे पलटते हुए रख देंगे। अब अगले फंदे के साथ दो का एक कर देंगे। देखिए दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर से गैप वाले फंदे दो उल्टे, धागा पीछे करेंगे, ये वही चार फंदे, इन पे हमारा पैटर्न बनेगा। नीडल को इंसर्ट करेंगे, एक लूप बनाएंगे ढीला सा और यहाँ पर रखते हुए इसे दो का एक कर देंगे। दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। अब फिर से पैटर्न वाले फंदे चार, नीडल इंसर्ट करेंगे, ऐसे पलटते हुए फंदे को रख देंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, फिर से चार फंदे ये नीडल इंसर्ट करेंगे, फंदे को ऐसे पलटते हुए रखेंगे, दो का एक कर देंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा और लास्ट का स्टिच का फंदा ये भी सीधा बुन लेंगे। आ जाते हैं उल्टी सिलाई में। देखिए उल्टी सिलाई जैसे हमारी फर्स्ट रो थी उसी तरीके से बुनी जाएगी। एक स्टिच का फंदा उल्टा, एक डिज़ाइन का फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे। एक बात याद रखिएगा फ्रेंड्स कि उल्टी सिलाई में हम उल्टी सिलाई हमारी फर्स्ट रो की तरह ही चलेगी, इसमें कोई फंदों में चेंजिंग नहीं होगी। जैसे फंदे हमें नज़र आ रहे हैं इसी तरीके से हम बुनते जाएंगे। तो उल्टी सिलाई एक सी बुनी जाएगी। सीधी सिलाई में हमारा पैटर्न की जगह चेंज होगी, लेकिन उल्टी सिलाई हमारी एक सी रहेगी। तो यहाँ पर दो फंदे सीधे और उल्टे बुनते जाएंगे। ये देखिए लास्ट में दो फंदे उल्टे। तो आ जाते हैं सीधी सिलाई में। अब देखिए अब हमारे डिज़ाइन की जगह चेंज होगी, तो उसके लिए देखिए पहला फंदा स्टिच का बुन लेते हैं, एक फंदा और सीधा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब देखिए हमारा पैटर्न यहाँ पर बनेगा। पहले हमने यहाँ बनाया था, अब यहाँ बनेगा। देखिए चार फंदों के बाद सिलाई को ऐसे इंसर्ट करेंगे, एक लूप बनाएंगे धागे को लंबा छोड़ते हुए और दो का एक कर देंगे। अब दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। अब फिर से देखिए यहाँ पर नीडल को इंसर्ट करेंगे, एक लूप बनाएंगे, दो फंदों का एक करेंगे। देखिए दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। अब फिर से देखिए डिज़ाइन वाले फंदे, एक लूप बनाएंगे, दो फंदों का एक कर देंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। अब फिर से चार फंदे ये डिज़ाइन वाले हमारे, यहाँ से सिलाई को इंसर्ट करेंगे, लूप बनाएंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, लास्ट के दो फंदे सीधे बुन लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा पैटर्न इस तरीक़े से बनता जाएगा। देखिए इस तरीके से हमारी ये आड़ी आड़ी लाइनें बन जाती हैं और बिल्कुल देखिए डायमंड की शक्ल में बनकर तैयार हो जाता है ये, और बहुत ही प्यारा सा लगता है। और इस धागे को आप लूज़ ही छोड़ेंगे तभी इस पैटर्न की खूबसूरती आएगी। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा ये डिज़ाइन? अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स करें। आऊँगी फिर से एक नए डिज़ाइन के साथ आप लोगों की खिदमत में। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।